Hello everyone, welcome to my channel guys. कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। तो आज जो हम रीडिंग करेंगे गाइस, आपके पर्सन की करंट फीलिंग को लेकर है। इस वक्त आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, चलिए देख लेते हैं। ऑल साइंस के लिए रीडिंग है गाइस, मैरिड अनमैरिड कोई भी देख सकते हैं, मेल फीमेल कोई भी देख सकते हैं। टाइमलेस रीडिंग होने वाली है, जनरल और कलेक्टिव रीडिंग है, जितनी रेजोनेट करे उतनी रखिएगा। तो चलिए अपने पर्सन पर फोकस कीजिए। तो यहाँ पर ऐसा दिखाई देता है गाइस कि जो आपके पर्सन हैं ये किसी चीज़ से सेपरेट होते हुए नज़र आते हैं। अब ये परिवार हो सकता है या किसी के साथ ये मैरिड थे तो यहाँ ये हो सकता है कि, और या फिर कोई काम है जिससे ये अलग हो रहे हैं, उसको ना कोई नया काम शुरू करने वाले हैं, ये भी हो सकता है। यहाँ सेपरेशन दिखाई देता है, किसी चीज़ से ये अलग हो रहे हैं। और वो इंसान हो चाहे कोई काम है, वहाँ पर इन्होंने लंबा समय बिताया है और वहाँ पर ऐसा है कि बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे थे और इनको यही लगता था कि ये जो भी कर रहे हैं ये फ्यूचर तक की के बारे में इन्होंने सोच रखा था। इन्होंने कभी ये नहीं सोचा कि इस काम को या इस रिश्ते को बीच में छोड़ना पड़ेगा। किसी इंसान के साथ अगर थे तो उनसे ये नाराज़ हैं या वो इंसान इनसे नाराज़ है, और या फिर जो काम ये कर रहे थे वहाँ पर इनको परेशानी है तो उस काम से ये खुश नहीं है, ऐसा वहाँ पर हो सकता है। तो यहाँ पर ऐसा है कि आपके पर्सन कुछ भी ऐसी चीज़ है जिसको छोड़ रहे हैं। अब ये वही थर्ड पार्टी भी हो सकती है, तो उनको ये छोड़ते हुए नज़र आ रहे हैं, उनसे अलग होते हुए ये नज़र आ रहे हैं। और ऐसा है कि आपके पर्सन चाहे नया काम शुरू कर रहे हैं उस वजह से हो या पुराना ही इनके पास जो काम है उसमें बिज़ी तो ये बहुत ज़्यादा है। इनके पास ऐसा नहीं कि फ्री टाइम है, बिज़ी ये बहुत ज़्यादा हैं। यहाँ पर ऐसा है कि जो भी चल रहा है इनके साथ उसकी वजह से परेशान भी हैं, नाराज़ भी हैं और आपको काफ़ी ज़्यादा याद कर रहे हैं। काम में भी बिज़ी हैं लेकिन फिर भी आपको ये याद कर रहे हैं, लेकिन ये दिखा नहीं रहे हैं ऐसा कि आपको मिस कर रहे हैं, आपको याद कर रहे हैं। ये ऐसा किसी को दिखा भी नहीं रहे, परेशान रहकर नहीं दिखा रहे, जो भी इनके साथ चल रहा है उसको भी सबसे छुपा रहे हैं। और आपको भी ये समझ में नहीं आएगा कि आपको याद भी करते हैं। आपको यही लगता होगा कि इनको आपसे अब कोई मतलब नहीं है, ये अपनी लाइफ में बहुत आगे निकल चुके हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। काफ़ी ज़्यादा ये इंसान आपको स्टॉक भी कर रहे हैं, फेक अकाउंट से कर रहे हो भले ही, लेकिन आपको स्टॉक भी कर रहे हैं। आपकी डीपी वगैरह ये देखते हैं, आपके स्टेटस वगैरह पर भी इनकी नज़र है और ये यही जानना चाहते हैं कि अब आपके दिल में क्या चल रहा है, आप अभी भी इनका वेट कर रहे हैं या आपने मूव ऑन कर लिया। और आपकी स्माइल आपके पर्सन को हमेशा से ही पसंद रही है, तो ये उसको भी मिस कर रहे हैं और ये आपको तो मिस कर ही रहे हैं। ये आपको काफ़ी ज़्यादा मिस तो कर रहे हैं गाइस और ये चाहते हैं आपकी तरफ बढ़ना, लेकिन इनको यही लगता है कि जो पास्ट में इन्होंने किया है उसके बाद आप, आप इनको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, अब आप इनको माफ़ भी नहीं करेंगे, ऐसा इनको लगता है।
और ये इंसान किसी को बताना नहीं चाहते, ना ही आपको बताना चाहते कि अभी भी आपसे प्यार करते हैं, अभी भी आपके लिए ऐसा है कि बहुत ज़्यादा ये परेशान होते हैं, अभी भी आपको बहुत ज़्यादा मिस करते हैं। ये ना किसी को बताना चाहते, ना ही ये आपको बताना चाहते। आपके अगर कोई म्यूचुअल फ्रेंड वगैरह भी हैं तो ये उनसे भी ये सारी बातें शेयर नहीं करते। और ये इनको यही लगता है कि अगर किसी को भी ये बताते हैं इस बारे में, किसी से भी बात करते हैं तो वही है कि पुरानी बातें फिर निकलेंगी, या आपके साथ रिश्ते में थे ये बात फिर निकलेगी, आपका नाम ख़राब ना हो, तो ये सब सोचकर आपको ये प्रोटेक्ट भी करते हैं। और देखिए ये आपके ट्विन फ्लेम हो सकते हैं। और यहाँ ऐसा दिखाई देता है गाइस कि आप तो बिल्कुल इस रिश्ते से अब अलग हो चुके हैं और अब आपने प्रयास करना ही बंद कर दिया और आप अपनी लाइफ में आगे भी बढ़ रहे हैं, ऐसा भी दिखाई देता है। अब आपकी तरफ से तो कुछ ऐसा नहीं दिखाई देता कि आप इनको चेस करते हैं या इनको ऐसा है कि अब आप पाने के इच्छुक हैं। अब आपको यही लगता है कि सब कुछ जैसा है ऐसा ही छोड़ दो और अपनी लाइफ में अब आगे बढ़ना है, खुद पर ध्यान देना है। तो आपकी तरफ से कोई प्रयास अभी दिखाई नहीं देता। और अब तो आप पूरी तरह से छुटकारा पाना चाहते हैं इस रिश्ते से, ऐसा भी दिखाई देता है। कुछ लोग ऐसे ही हैं जो अब इस रिश्ते में ना वापस जाना चाहते ना उस इंसान को अपनी लाइफ में लाना चाहते। तो यहाँ पर अभी ऐसा ही है कुछ लोगों के साथ कि आप पूरी तरह से अब अपने आप को आगे ले जाना चाहते हैं और बिल्कुल भूल जाना चाहते हैं कि कभी आप उस इंसान के साथ रिश्ते में भी रहे हैं। और आपके बदलने की वजह ये है गाइस कि आपको जब इनकी ज़रूरत थी तब इन्होंने आपका साथ नहीं दिया, आपको बीच मझधार में इस इंसान ने छोड़ा और इसी वजह से आप में चिढ़ भी है, आप ना आप में नाराज़गी भी है और आपने सोच भी लिया जो ऐसा इंसान है समय पर साथ नहीं देता तो ऐसे इंसान को लाइफ में रखना ही बेकार है। इसी वजह से आपने अपने आप को बदला है और आप अपनी लाइफ में अब आगे बढ़ रहे हैं। और देखिए आप यही चाहते थे कि ये सुख दुख में आपका साथ दें और हो सकता है आपके ऊपर कोई मुसीबत रही भी है, लेकिन आपने इनको बताने की भी कोशिश की, लेकिन इस इंसान ने नज़रअंदाज किया और ये आपके साथ खड़े नहीं हुए, आपका साथ इन्होंने नहीं दिया, चाहे वो सुख है चाहे वो दुख है। इसकी वजह से भी आप में नाराज़गी है और आपने सोच लिया कि ऐसा इंसान अपनी लाइफ में चाहिए ही नहीं जो हमारे सुख दुख का साथी ही नहीं है, जिसको सिर्फ टाइम पास करना है। और अभी ऐसा हो सकता है गाइस कि आप कुछ सीख रहे हैं, चाहे वो पढ़ाई से संबंधित हो, आपके जॉब से संबंधित हो, आपके बिजनेस से संबंधित है, लेकिन कुछ नया आप सीख रहे हैं और उसमें आप बहुत ज़्यादा दिमाग लगा रहे हैं, क्योंकि आप यही चाहते हैं कि आप इतने बिजी हो जाएं कि इस इंसान की तरफ आपका ध्यान ही ना जाए, तभी आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ पाएंगे। और यहाँ यही है गाइस कि जिस भी वजह से इन्होंने आपका साथ छोड़ा, चाहे थर्ड पार्टी ही हो सकती है, तो वहाँ पर तो अब इनका रिश्ता बिगड़ता हुआ नज़र आता है और वहाँ से खुद ये दूर होना चाहते हैं। और कुछ के पर्सन तो हो भी चुके हैं। थर्ड पार्टी के साथ रहते हुए भी ये उनकी तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहे हैं और इनका ऐसा है कि बस अब जल्दी से जल्दी यहाँ से निकलना है।
अब आप चाहे जो भी चाहें गाइस, लेकिन यहाँ पर तो ये रिश्ता दोबारा से जुड़ता हुआ नज़र आ रहा है और आपके पर्सन आपकी लाइफ में वापस आते हुए नज़र आते हैं। और अगर आप लोग प्रयास करेंगे तो ये रिश्ता पहले से ज़्यादा मजबूत होगा और अब ये इंसान आपकी तरफ बढ़ेंगे तो ये आपको छोड़कर जाएंगे भी नहीं, ये भी बात है। तो अभी आप चाहे जो भी सोच रहे हैं कि इस इंसान की तरफ नहीं बढ़ना, लेकिन आप तो यहाँ पर जुड़ते हुए नज़र आ रहे हैं एक दूसरे से, तो आपको तो मिलना ही है। पूरी तरह से रिश्ता भी ख़त्म हुआ नहीं है। तो आप चाहे जैसे भी आपके पर्सन आपको मनाए, लेकिन आपका और उनका साथ तो अभी आगे भी लिखा हुआ है, तो आपको तो उनके साथ जुड़ना ही पड़ेगा। और आपके पर्सन का ऐसा दिखाई देता है गाइस कि वो आपके साथ घूमना फिरना चाहते हैं, आपके साथ फ्लर्ट करना चाहते हैं, मस्ती मजाक करना चाहते हैं, ऐसा वो भी चाहते हैं। और यहाँ पर कुछ लोग हैं गाइस जिसकी वजह से आप लोगों को अलग होना पड़ा है और आज भी वो लोग खिलाफ ही हैं आपके, आपको आप दोनों को एक नहीं होने देना चाहते। और इसी वजह से आपके पर्सन हो सकता है आपका बचाव करते हैं, आपको प्रोटेक्ट करते हैं कि आप किसी परेशानी में ना फंसे। और जो लोग आप लोगों को एक नहीं होने देना चाहते, आप लोगों से जलते हैं, वो ऐसे लोग हैं जो जानते हैं कि आपके पर्सन अगर आपके साथ जुड़ेंगे तो वो उन लोगों की तरफ ध्यान नहीं देते हैं। वो पूरी तरह आप में ऐसा है कि बिज़ी हो जाते हैं, वो आपको खुश करने में लगे रहते हैं, आपको समय देते हैं, आपका साथ देते हैं और उन लोगों को इग्नोर करते हैं, उनकी तरफ ध्यान नहीं देते। तो इसलिए वो लोग यही चाहते हैं कि आप दोनों अलग रहें, ताकि आपके पर्सन से जो फ़ायदा उन लोगों को मिल रहा है वो मिलता रहे। आपके पर्सन को ये लगता है गाइस कि ये आपके लिए लॉयल नहीं रहे हैं पास्ट में और आप इनके लिए बहुत ज़्यादा लॉयल रहे, आप इनका साथ देते रहे और इन्होंने आपके लिए कुछ भी नहीं किया बल्कि आपको धोखा दिया। इसके लिए बहुत ज़्यादा पछताते हैं आपके पर्सन और अब यही चाहते हैं कि आगे जब भी आप दोनों साथ आएँ तो ये आपके लिए वही करें जो आप इनके लिए करते रहे हैं। ये अब आपका साथ देना चाहते हैं, आपके साथ रिश्ते को दोबारा से जोड़ना चाहते हैं और यही चाहते हैं कि वही प्यार ये आपको दें, वही केयर ये आपकी करें जो आपने इनकी की थी। और हो सकता है कुछ टाइम से आप भी ओवर थिंकिंग कुछ ज़्यादा ही कर रहे हैं, तो इसको आपको छोड़ना होगा। और अगर अभी आप, आपने अपने पर्सन को चेस करना बंद नहीं किया तो उसको भी बंद करना होगा। और कुछ लोग तो ऐसे हैं जो अब सही में ऐसा कर रहे हैं कि जो अपने पर्सन को चेज़ नहीं कर रहे हैं, अपनी लाइफ में बिज़ी हैं, तो आपको ऐसे ही रहना है। और जिन्होंने अभी तक ऐसा नहीं किया उनको भी यही करना होगा और ये इंसान आपकी तरफ बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। पर वही है, थोड़ा परिवर्तन आपको खुद में लाना होगा, आपको उनको चेज़ करना छोड़ना होगा। और आपके पर्सन आपकी तरफ बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं और ऐसा है वन मंथ में भी आपको उनका एक्शन देखने को मिल सकता है। ज़्यादा समय तो नहीं लगेगा, लेकिन वन मंथ तो लग ही जाएगा, क्योंकि अभी वो भी परेशानी में फंसे हैं तो समय तो लगेगा। तो वन मंथ आपको लग सकता है और वो उनका आपको एक्शन देखने को मिलेगा। थर्ड पार्टी से अलग होकर ही वो आपकी तरफ बढ़ रहे हैं। यहाँ पर थर्ड पार्टी के साथ सेपरेशन दिखाई दे रहा है, अलग हो चुके हैं या होने वाले हैं। तो वन मंथ में वो आपकी तरफ बढ़ते हुए नज़र आते हैं। कुछ ज़्यादा कुछ नहीं तो आपसे कांटेक्ट तो जो ऐसा है कि अभी no contact चल रहा है वो तो कांटेक्ट हो ही जाएगा।
तो समझ गए गाइस, तो आप पॉजिटिव रहिए, अपने पैशन को फॉलो कीजिए, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहिए। किसी का वेट नहीं करना, किसी को चेज़ नहीं करना, किसी के लिए रोने और परेशान होने की भी ज़रूरत नहीं है। अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना है, इस बात को ध्यान में रखिए। खुद भी खुश रहिए औरों को भी खुश रखिए। तो यही रीडिंग है आज की। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Okay, bye bye, take care, love you.